अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आपने एंड तक ज़रूर देखना है। आज हम बात करेंगे pst और JEST jobs में सैलरीज़ और प्रमोशंस और Benefits वगैरह क्या हैं, ग्रेड कौन सा होगा, इन चीज़ों को आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं pst की। अब pst पहले 9 ग्रेड होता था, लेकिन अब अपग्रेड हो चुका है, इसलिए ग्रेड 14 होगा। pst में आपको 14 ग्रेड होगा, इसलिए आपकी सैलरी जो है वो अराउंड 34-35,000 इनिशियल लेवल पे होगी। लेकिन जून का महीना आ रहा है तो उसकी वजह से अब हो सकता है बजट में गवर्नमेंट सैलरी इसकी इंक्रीज़ करे 25%, 30% या जितना भी इंक्रीज़ हो तो लगभग 40 के लगभग सैलरी इंशाल्लाह ज़रूर होगी। इसके अलावा इसका प्रमोशन का सिस्टम ये है कि आप JEST भी बन सकते हैं, HST या SST भी बन सकते हैं और आप टाइम स्केल लेवल पे भी आपकी प्रमोशन होगी और आप हेड मास्टर भी बन सकते हैं, अपने प्राइमरी स्कूल में हेड मास्टर भी बन सकते हैं। और जब आप रिटायर हो रहे होंगे तो आपका ग्रेड 17 या 18 हो चुका होगा इंशाअल्लाह ताला। तो ये बहुत ही अच्छी पोस्ट है, इसको आप बिल्कुल हल्का ना समझें, बल्कि जिनका हुआ है वो ज़रूर इसमें इसको ज्वाइन करें। यही सेम चीज़ अगर हम देखें JEST की, तो JEST का भी ग्रेड 14 ही है, क्योंकि दोनों का ग्रेड सेम है pst और JEST का, इसलिए सैलरी भी तकरीबन दोनों की सेम होगी। इस वक्त 35 है, लेकिन हो सकता है कि बजट के बाद 39 40 के लगभग हो। और प्रमोशन की जहाँ तक बात है तो प्रमोशन में JEST के बाद आप SST भी बन सकते हैं और HST यानी हायर सेकेंडरी स्कूल टीचर भी बन सकते हैं, जो कि बहुत ही एक अच्छी पोजीशन है। इसके अलावा टाइम स्केल प्रमोशन भी आपका होगा, हर 10 साल के बाद आपका प्रमोशन होगा। और SST और JEST और HST आप तभी बनेंगे जब आपके पास B.Ed वगैरह या M.Ed वगैरह की डिग्री हो, वरना आप नहीं बन पाएंगे। फिर आपको सिर्फ टाइम स्केल प्रमोशन ही मिलेगा। और जब आप रिटायर हो रहे होंगे तो आपका ग्रेड इंशाअल्लाह 19 से 20 हो चुका होगा, जो कि बहुत ही एक अच्छी चीज़ है। तो इस पर ज़रूर अप्लाई करें जिस जिसका भी JEST या pst में हो। अगर हम Benefits की बात करें तो कुछ Benefits भी हैं JEST pst बनने के। सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि स्कूल टाइमिंग बहुत हाफ डे होती हैं, तो आप शॉर्ट टाइमिंग्स होती हैं, एक डेढ़ बजे तक आप आराम से फ्री हो जाते हैं। इसके अलावा आप बच्चों के साथ फ़न करें, छोटे बच्चे होते हैं प्राइमरी में और मिडिल में, तो आप उनके साथ हंसें, खेलें, उनको पढ़ाएं, उनको समझाएं अपना फ्यूचर, उनका भी फ्यूचर ब्राइट करें, उनको चीज़ें समझाएं। और समर वेकेशंस, विंटर वेकेशंस यानी कि बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है, हर कोई एंजॉय करना चाहता है कि समर वेकेशन हो। इसके अलावा जॉब जो होती है वो नियर आपके हाउस के, यानी जो जितने भी एरियाज़ हैं वहाँ पे ये इशू रहता है कि आपके जो घर के करीब आपको जॉब मिल जाए तो लेडीज़ के लिए वो ज़्यादा अच्छा होता है और जेंट्स भी उस जेंट्स भी उससे फ़ायदा ले सकते हैं। और दूर दराज के इलाकों के लिए जितने भी होते हैं विलेजेस वगैरह के, उनको ये चीज़ बहुत ज़्यादा बेनिफिट करती है कि उनका घर के करीब ही कोई जॉब हो।
और हर चीज़ की तरह इसमें कुछ नुकसानात भी हैं। नुकसानात तो नहीं कह सकते, लेकिन drawbacks या नेगेटिव सबसे बड़ा ये है कि आजकल बहुत ही ज़्यादा सख्ती हो चुकी है, इसलिए बायोमेट्रिक सिस्टम आ चुका है और तो टीचिंग की जो jobs हैं उसमें बायोमेट्रिक सिस्टम है। अटेंडेंस पे और टाइमली आने पे बहुत ही ज़्यादा सख्ती होती है, तो आपको पंक्चुअल होना पड़ेगा। ये कोई आम गवर्नमेंट जॉब की तरह नहीं है कि जहाँ पे आप ज़्यादा रिलैक्स रहते हैं। इसके अलावा ओल्ड बिल्डिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ा पुराना भी हो सकता है, क्योंकि स्कूल सारे पुराने हैं, पुराने दौर के बने हुए हैं, ज़्यादा इन पे फंडिंग्स नहीं होती। आजकल बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट इन पे ध्यान नहीं दे रही, तो कहीं पे इंफ्रास्ट्रक्चर पुराना होगा, लैक ऑफ फैसिलिटीज़ हो सकती हैं, मतलब मसलन कि जैसे वॉशरूम के इश्यूज़ हो सकते हैं और पानी वगैरह का, ठंडा पानी, इन चीज़ों का, और मेडिकल वगैरह की भी सहूलत नहीं है और सैलरी भी लेट आ रही होती है चार पाँच तारीख के बाद।